तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ samosa की टक्कर देने वाली बहुत ही टेस्टी और खस्ता क्रिस्पी नाश्ता, वो भी बिना मेहनत के, बिना बेले आप मिनटों में ढेरों सारा नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक बड़ा सा बर्तन लेंगे। इसमें हम लेंगे एक कप गेहूं का आटा और साथ ही हम लेंगे यहाँ पर एक कप मैदा। तो आप चाहे तो इस नाश्ते को सिर्फ मैदा से भी बना सकते हैं या फिर आप सिर्फ गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर दोनों मिक्स करके बना रहे हैं। इसी के साथ इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच अजवाइन और आधी छोटी चम्मच इसमें हम नमक डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे तीन छोटी चम्मच तेल। आप तेल की जगह घी भी डाल सकते हैं। अब ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। और यहाँ पर देखिए इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। जब इस तरह से हाथ में लेके इसे मुट्ठी बांध रहे हैं तो ये देखिए अच्छे से ये बैंड हो जा रहा है, इसका मतलब ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटा गूंथ लेंगे। तो ज़्यादा हार्ड भी आटा नहीं गूंधेंगे और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं गूंधेंगे, सेमी सॉफ्ट आटा गूंथ के तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसे मैंने गूंथ लिया है और ये ज़्यादा हार्ड भी नहीं है और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है, सेमी सॉफ्ट आटा है। तो इसे हम दस मिनट के लिए ढक के रख देंगे, तब तक हम इसका स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। अब गैस के ऊपर मैंने एक कढ़ाई रख लिया है। इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच तेल। इसी के साथ इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच साबुत जीरा। जीरा को थोड़ा सा फ्राई होने देंगे।
और इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे डालकर थोड़ा सा इसे भून लेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो हरी मिर्च, जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है, और इसे भी थोड़ा सा भून लेंगे। और इसी के साथ इसमें हम डालेंगे दो चम्मच स्वीट कॉर्न। तो ये टोटल ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो डालें, वरना इसके बगैर भी आप बना सकते हैं। और इसे भी डालकर आधे मिनट के लिए भून लेंगे। अब गैस का फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पे इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो लाल मिर्च पाउडर स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर। और इसी के साथ इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच आमचूर पाउडर। आप इसके जगह चाट मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। अब ये सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए आधे मिनट के लिए इसे भून लेंगे। तो ये अच्छे से भून चुका है। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच नमक या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, और आधी छोटी चम्मच कसूरी मेथी। एक बार और इसे मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने लिया है तीन उबले हुए आलू, जिसे मैंने मैश कर लिया है। अब इसमें डाल देंगे।
अब इसे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो इसे हमने इस तरह से मैश करते हुए इसे मिक्स कर लिया है।
अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटी हरा धनिया और इसे भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो स्टफिंग बनके तैयार हो गया है। अब इसे एक बाउल में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए। तब तक हम आटा चेक कर लेते हैं।
और यहाँ पर देखिए आटा भी अच्छे से सेट हो गया है। एक बार और इसे मसल के चिकना कर लेंगे। अब आटे से लोई तोड़ेंगे और छोटा छोटा पेड़े बना के तैयार कर लेंगे। तो इसे हमें एक नींबू का साइज का पेड़े बना के तैयार करना है। ये देखिए ये साइज का। और इसी तरह से सारे पेड़े बना के तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे पेड़े बना के तैयार कर लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, साइड में थोड़ा सा पानी ले लेंगे। और यहाँ पर देखिए स्टफिंग भी ठंडा हो गया है। अब इस तरह से एक चम्मच ले लेंगे जिसमें होल होती है, जिसे हम झारा भी बोलते हैं।
आप इसके जगह ग्रेटर भी ले सकते हैं जिसे हम कद्दूकस करते हैं। अब इसके ऊपर इस तरह से एक पेड़े रखेंगे और इसे हल्के हल्के हाथों से प्रेस करेंगे इस तरह से देखिए। और इसे इसी तरह से प्रेस करते हुए पूरे चम्मच के ऊपर इसे फैला लेना है। और यहाँ पर देखिए मैंने इसे अच्छे से इसके ऊपर फैला लिया है। ये इस तरह से बहुत ही आसानी से हो जाती हैं। अब इसके चारों साइड में हल्का हल्का पानी लगा लेंगे इस तरह से। अब इसके बीच में स्टफिंग रखेंगे और स्टफिंग को हल्का सा सेट कर लेंगे ताकि ये बाहर ना निकले। अब एक साइड से इस तरह से पकड़ेंगे और दूसरे पोर्शन में लाके इसे चिपका देंगे। तो इसे हमें अच्छे से चिपकाना है ताकि जब इसे हम फ्राई करें तो ये तेल में खुले ना। तो इसे हमें इस तरह से प्रेस करते हुए इसे चिपका लेना है। और ये देखिए कितने अच्छा ये डिजाइन बनके तैयार हो गए हैं और ये बहुत ही जल्दी बन जाती हैं। और इसी तरह से बाकी का भी बना के तैयार कर लेते हैं। बिना बेले आप मिनटों में ढेरों सारे ये नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। बस इस तरह से एक पेड़ लीजिए और इसके ऊपर हल्के हल्के हाथों से प्रेस करते हुए इसे आप फैला दीजिए। अब इसके साइड साइड चारों किनारों पे पानी लगा लेना है और इसके बीच में इस तरह से स्टफिंग रख देना है। अब दोनों पोर्शन को एक साथ लाएंगे इस तरह से और इसे हमें फोल्ड कर लेना है। बहुत ही आसान है इस नाश्ते को बनाना और बिना बेले मिनटों में ढेरों सारे डिजाइन वाला नाश्ता बना के आप तैयार कर सकते हैं। और ये लीजिए ये भी तैयार हो गया है और देख सकते हैं कितने अच्छे से इसमें डिजाइन आया है। और इसी तरह से और भी बना लेंगे। और ये लीजिए सारे समोसों को मैंने बना के तैयार कर लिया है और आप देख सकते हैं बिना सांचे के इसके ऊपर कितने अच्छे से डिजाइन आया है। तो अब इसे हम फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर तेल गरम कर लिया है और यहाँ पर तेल को ज़्यादा गर्म नहीं करना है। आप देख सकते हैं तेल यहाँ पर ज़्यादा गर्म नहीं है।
और इसमें इस तरह से एक एक करके नाश्ते को डालेंगे
और एक बार में जितना आएगा उतना हम इसमें नाश्ता डालेंगे। और इसे डालने के बाद इसमें चम्मच नहीं लगाना है। जब ये एक साइड से हल्का सा फ्राई हो जाएगा तब इसे हम इस तरह से पलट लेंगे और इसे इसी तरह से अलट पलट करते हुए अच्छे कलर आने तक इसे हम फ्राई करेंगे। लेकिन ध्यान है कि गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखना है और लो टू मीडियम फ्लेम में ही इसे फ्राई करना है। फ्रेंड्स, अगर आज की recipe आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी एक बार ऑल पर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे हर आने वाली नई वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहे। और यहाँ पर देखिए ये अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी का भी फ्राई करके तैयार कर लेंगे। बस फ्राई करते टाइम आपको यही बात का ध्यान देना है कि तेल यहाँ पर ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए।
और इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे ही इसे अलट पलट करते हुए अच्छे कलर आने तक इसे आपको फ्राई कर लेना है। ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनती है। जब आप इसे एक बार बनाएंगे तो बार बार ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे, क्योंकि बिना मेहनत के और बिना बेले और बहुत ही प्यारा सा डिजाइन वाले ये नाश्ता बनकर तैयार होती हैं। इस नाश्ते को जिसके सामने भी आप सर्व करेंगे ना, वो आपसे एक बार ज़रूर पूछेगा इसे आपने कैसे बनाया। और यहाँ पर देखिए ये भी अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसे भी हम निकाल लेंगे। और ये लीजिए Samosa की टक्कर देने वाली बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनके तैयार है। और इसका डिज़ाइन देखिए कितना प्यारा इसमें डिज़ाइन आया हुआ है। तो इस नाश्ते को एक बार ज़रूर बनाएं मेरे तरीके से, ये आपको बहुत पसंद आएगी। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं और ये बहुत ही क्रिस्पी और करारी बनके तैयार हुई हैं। एक मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये देखें एकदम क्रिस्प और खस्ता बनके तैयार हुई है। तो इस नाश्ते को एक बार ज़रूर बनाएं मेरे तरीके से, ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की recipe आपको पसंद आई होगी। recipe पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर करें और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और अपना फीडबैक देना ना भूलें।